इस सत्संग में हम प्रभु ईशु के जीवन का अध्यान करते हैं प्रभु ईशु जब मैं शब्द का उपयो करता हूँ तो आपको लगेगा कौन ईशु अपन उतर भारत में जिनको ईशा या ईशा मसी बोलते हैं ईशा एक उर्दू नाम है इसा मसी बी उर्दू नाम है उसी का हिंदी रूप है येशु और मल्याली लोग जो केरल वाले हैं वो लोग उसी को उसी का रूपां त्रेंड करके उसी नाम को येशु बोलते हैं मैं हिंदी उर्दो दोनों शब्दों का प्रयोग बीच बीच मिक्स करके करूँगा जो भी मुझ में आता है दोनों ही एक ही व्यक्ति के नाम है ये भी मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि आज से 2000 साल पहले मध्यपूरु में प्रभु ईशु या ईशा मनिशु रूप में नया जीवन देना था प्रभु ने इस कारण अपने जीवन में कभी कोई पुस्तक नहीं लिखी कोई धर्म नहीं चलाया और प्रभु ने हमेशा इस बात पर जोर दिया मैं इसलिए इस संसार में आया हूँ कि जो मेरे अनियाई है उनको जीवन मिले और वो जीवन बहुत पायद से मिले ये था प्रभू के कहने का मतलब प्रभू आज से 2000 साल पहले जब संसार पधारे बिल्कुल एक मानव शिशु के रूप में उन्हें ने जन्म लिया लेकिन ये जन्म उन्हें जो लिया ये कोई अकसमात जन्म नहीं था प्रभू के संसार में पधारने से लगब भविश्वानियां चली आ रही थी कि इस तरह से एक मुक्तिदाता पधारेंगे प्रभु के आने तक 4000 सालों में कम से कम 1000 भविश्वानियां हुई थी कि मुक्तिदाता संसार में पधारेंगे और जब प्रभु येशु संसार में पधारे एक शिशु के रूप में उस समय सारे संसार में काफी हलचल हुई थी कई प्रकार के चिन्हों के द्वारा ये बात स्पष्ट हो गई थी कि जगत के मुक्तिदाता पधारे हैं एक जगह मधिपूर में गड़ेरी लोग जब रात को बेड़ों के साथ अलाओ में आग तापते हुए विश्राम कर रहे थे तब अचानक सुर्गदूतों का एक समूह प्रगट हुआ और उनको बताए कि देखो मनिश्यों के लिए या मनिश्यों को मुक्ति देने के लिए जो मुक्तिदाता पधारे हैं वो फलानी जगह पर हैं इसके बाद नियमित रूप से लोगों को तमाम तरह के चिन दिखाई दिये मद्यपूर में ही विद्वानों का एक बहुत बड़ा जुन्ड था काफी बड़ा जुन्ड था वे लोग हर चीज का ध्यान करते थे मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री उसके अलावा खगोल शास्त्र तारे किस तरह से चलते हैं इन चीजों का ध्यान करते थे उन लोगों ने अचानक एक दिन एक आस्मन में एक नया तारा देखा अचानक अचंबा हुआ उनको उसका उनने अध्यान किया उस अध्यान से उनको ये बात स्पष्ट हो गई कि ये तारा इस बात की और इशारा करता है कि एक राजा दिराज संसार में पधारे हैं तारे की पोजिशन वगरा का उननने अध्यान किया तो उससे उनको ये बात सफ़ष्ट होगे कि जो राजादी राज संसार में पधारे हैं वे यहुदियों के देश में पधारे हैं और इसलिए तुरंट उन्हें ने क्या किया कि सारा माल अस्बाब सब बाम भून के ऐसा अनुमान है कि 30-40 लोग थे और यदि 30-40 विद्वान रहे होंगे तो कम से कम 50-100 के बीच में उनके साथ रहे होंगे जिनके उपर पानी, खाना और जरूरत की सारे उनकी जो किताबें वगरा है वो सब पैक करके वो लोग चल दिये कहां चल दिये, इस राजा दिराज के दर्शन के लिए, फाइनली प्रभु की वया से उनने राजा दिराज के दर्शन किये वो कोई सामन्य तारा नहीं था सामन्य तारे की विशेष्टा ये होती है कि आप तारे को देखते हुए चलें तो आपको ऐसा लगेगा कि तारा आपके साथ चल रहा इधर को चलें तो तारा आपके साथ इधर को चलेगा इधर को चलें तो तारा इधर को चलेगा चंदा मामा की भी यही स्थिती है बच्पन में तो हम चंदा मामा को लेके खूब गूमते थे इधर भी जाते थे इधर भी जाते थे हर जगे चंदा मामा हमारे साथ आते हुए नजर आते थे लेकिन ये तारह एक विशेश था इस तारह की विशेश था ये थी कि तारह ये उधर जा रहा हो और आप इधर को चलें तो तारह इधर को नहीं चलेगा दूरी और बढ़ जाएगी उस तारह के पीछे पीछे भी लोग चले और वो तारा उस जगह पर जाकर रुका जहां पर प्रभु ईशु या ईसा थे उस समय तक ईसा की उमर दो साल से जादा हो गई थी महां जाकर उन्होंने बालक का दर्शन किया और दर्शन करने के बाद पिछले हफते मैंने आपको याद दिलाए था राजाद ही राज लोगों को जो पारितोशी क्या जो इनाम दिया जाता है सोना कौन सा सोना सबसे प्यूर सोना है जिसको अपने इंदी में कुंदन बोलते हैं उसके अलावा लोबान जो की सिर्फ राजाद ही राजों को उस समय दिया जाता था और गंदरस जो कि सिर्व राजादिराज को दिया जाता था साश्टांग गर कर उन्हें ने बालक ईशु को प्रणाम के ये सब दिया प्रभू ईशा की माताश्री को ये बात मालूम थी कि ये एक दिव्य बालक है पिताश्री भी इस बात को जानते थे कि एक दिवे बालक है और जब इस तरह से विद्वाना का काफिला आया साच टांग जमीन पर लेट कर उन्हें ने जब प्रभू की सूती आराद ना की और प्रभू को यह से बेंट चड़ाए तो यह और कंफर्म हो गया कि प्रभू ने और लोगों को भी यह जानकरी दी है कि यह राजा दिराज है प्रभू तीस साल तक अपने माबाप के साथ रहे बिल्कुल जिस तरह से सामान्य एक विक्ति अपने माबाप के साथ रहता है इस पीच कई बार उन्हें ने इस बाद के लठ्षन दिखाए कि वे एक सामानी व्यक्ति नहीं है तीस साल की उमर में जब उनको समझ में आ गया कि अब मेरा सेवाकाल आरभ हो गया है तो प्रभु माबाप से विदा लेकर चल दिये सेवाकाल के लिए चलते में प्रभु ने बहुत सारे काम किये जिसका इतिहास कम से कम चार लोगों ने डीटेल में लिखकर हमको दिया है जब इस इतिहास को और उसके अलावा अन्य जगह पर भी जो इतिहास मिलता है उसको देखते हैं तब उससे हमको ये बात पता चलती है कि प्रभु ने अपने लिए बारा खास चेले चुल लिए थे ये बारा अलग अलग पेशे के लोग थे एक टैक्स आफिसर था तो दूसरा फिलोसफर था इस तरह से बारा लोग प्रभु ने अपने साथ कर लिए और प्रभु जहां भी जाते थे ये बारा लोग प्रभू के साथ हर जगे जाते थे साड़े तीन साल प्रभू ने बिना मिश्राम किये घूम घूम कर लोगों को ये संदेश दिया कि मनिश के लिए जीवन में मुक्ती जरूरी है मुक्ती का क्या मतलब है ये भी मैं जरा स्पष्ट कर दूँ प्रभू ने स्वयम कहा पिछले हफ़ते हमने जिस पुस्तक आधियन किया था उस पुस्तक के तीसरे अधियाय को जब हम देखते हैं उसमें प्रभू ने सपष्ट ये बात कही कि देखो जिसने भी इस संसार में जन्म लिया है आत्मिक रूप से मृत्यू का अनभाव वो करता है इसी कारण हमें सेधी किसी से पूछा जाए कि भी या इस संसार को जब संसार में तुम्हारे जीवन खतम हो जाएगा उसके बाद जाओगे कहां जाओगे ज्यादातर लोगों का जवाब एक दम से होता है कहां जाएंगे क्या मालूग मैं कभी नहीं भूल सकता जब मैं B.E.C. फस्ट इयर में पढ़ता था तो घर से लगबख 6 किलो मीटर दूर कॉलेज था साइकल से जाते थे हम लोग शुरू शुरू में पापा हमको साइकल दिलाने की हैसियत में नहीं थे तो पैदल ही जाये करते थे पैदल 6 किलो मीटर उदर पैदल 6 किलो मीटर इदर आज प्रपु के वाणी जितने लोग इहां सुन रहे हैं इन में से ज़्यादा तर लोगों का गाउं के जिवन में ही आज प्रपु किलो मीटर तो अपन बड़े आराम से वैसे भी हाट देहात वगरा में जाने के लिए चलते हैं एक बार हमारे कालिश के पास एक बाबाजी पधारे जिनके बारे में इसके पहले भी मैं आपको बता चुका हूं काफी भीड जमा थी मैं भी गया मैं तो हर चीज में डबल उत्सुक था गय तो देखा एक बाबाजी बैठे हुए हैं चारों तरफ जनता गेरी हुई है बाबाजी ने अपना जो देहना हाथ है वो योँ उठा के रखा है देहना हाथ योँ उठा के रखा हो तो उसमें कौन बड़ी बात है ध्यान से देखा तो पता चला कि वो देहना हाथ उनने जो यो उठा के रखा है वो सूख कर लकड़ी के समान हो चुका है बाबा जी अब चाहे तो भी उसको हिला नहीं सकते तो ये बात पता चल गई कि बाबा जी ने सालों से बहुत भयानक कठोर तब किया है और इस तपस्या के कारेंड उनका हाथ जो है लगड़ी के काठ या काठ के समान यम कर बिलकुल बेकार हो चुका है हम मैं से कोई भी व्यक्ति इतनी कठिन तपस्या नहीं कर सकता है मैं तो देखके हैरान हो गया जिग्यासा के कारेंड मैंने पूछा कि बाबा जी कितने साल से कर रहे हैं तो उन्हाने बताया यह मैं जो आपको घटना सुना रहा हूँ यह पचास साल पहले की बात है उन्हाने बताया शायद 10-12 साल से उन्हाने अपने हाथ को यह रखा था और 10-12 साल में वो हाथ जो है बेकार हो गया मैंने उनसे पूछा बाबा जी ये 10-12 साल से आप जो ये भयानक, कठोर तपस्या कर रहे हैं ये किसके लिए कर रहे हैं तो बाबा जी का जवाब था बच्चा चाहो तो तुम मानLo की मैं तुमेरा लिए कर रहा हूँ चाहो तो मानलो की मैं अपनी लिए कर रहा हूँ देखें मैं तो Science का विद्यारती था हर चीज का एक निश्चत उत्तर सुनने की एक जिग्या सामन में हैं ये किसी से पूछा जाए इसको हाथ में लेके तब उस अध्यापक से थोड़ी फिर मैं फिजिक्स पढ़ूंगा जो इस तरह का उट पटांग जवाब देता है तो इसलिए मैं बाबा जी से डेफिनेट उत्तर की उम्मीद में था बाबा जी बोले बच्चा तुम मान लो कि तुम्हारे ली किया है मान लो मेरे ली किया है ठीक है मैंने सूचा बाबा जी को शायद प्रश्ण समझ में नहीं है तो मैंने उसको थोड़ा और विस्तार से पूछा कि बाबा जी इतने सालों से आपने इतना भैंकर तब कर रखा है और ये जो तब आपने किया है इससे आपको मुक्ती मिल गई क्या आपको मोक्ष मिल गया क्या फिर से बाबा जी ने जवाब दिया बच्चा मोक्ष की क्या ग पिछले 10 या 12 साल से इतना कठिन तब कर रहा है लेकिन उसको इस बात की यारंटी नहीं है कि उससे मुझे कोई फायदा मिलेगा उनको कोई फायदा मिलेगा या उनके जीवन में उनको मोक्ष मिलेगा या नहीं प्रभु एशु ने जब अपनी शिष्षाई दी तब बार बार प्रभु ने एक बात ये कही थी कि मनिश्य अपने कर्म के द्वारा अपने आपको ये दी बचाने की कोशिश करता है तो उसे कोई फायदा नहीं होगा इसका विस्तार भी प्रभु ने कई बार विस्तार से प्रभु ने समझाया है मैंने इसके पहले आपको बताया था याद है प्रभु से चर्चा करने के लिए एक बहुती बड़े विद्वान आये थी जिन से प्रभू ने कहा था कि देखे महाश्य हर व्यक्ति के लिए एक नव जीवन जरूरी है और वो विद्वान हैरान हो गया कि नव जीवन ये ऐसा कैसे हो सकता है लेकिन पूरे साड़े तीन जहां भी प्रभू गए हर जगे प्रभू लोगों को ये बात बताते के देखो यदि तुम अपने कर्मों के द्वारा एक नव जीवन या मुक्ति या मोक्ष या ईश्वर के पास पहुँच पाना चाहते हो तो तुमारे श्रम से नहीं हो सकता है इसलिए तो मैं इस संसार में पधा रहा हूँ जिससे की तुमारे लिए मुक्ति का द्वार खोल दू प्रिय भाईयों और बेहनों आज जो लोग इस सत्संग में उपस्तित हुए हैं उन सब को मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि यहाँ जो अपने एक साथ एकतरित हुए हैं इसके पीछे कई लट्षे हैं एक लट्षी यह है कि अपने भविशी के बारे में हमको निश्चे हो जाए दूसरा लट्षी यह है कि निश्चे होने के बाद इस तरह का जीवन बिताएं जो हमारे लिए उचित है दो बातन को भूल मत जो चाहे कल्यान भाईया एक मौत को और दूजा सिर्जनहार यह दो चीजें कभी न भूलें तो जब तक है जिन्दगी फुरसत न मिलेगी काम से और आज तो इस सत्संग में जो लोग आएं हैं रोजी रोटी के लिए घर से हजारों किलोमीटर दूर आके काम कर रहे हैं और इसलिए फुरसत की तो बात पूछिये ही नहीं हमें थोड़ा सा समय निकालना पड़ेगा जिससे के हम सिर्जनहार को स्मरेंड करें इसलिए भी मैं आपको बार बार याद दिलाता हूं संडे शाम को सत्संग में आज आया करें उस प्रभू ने साड़े तीन सालों में जो कुछ किया था चार लेखों को ने प्रभू के बारे में विस्तार से लिखा है उसके अलावा और भी बहुत सारे लोगों ने लिखने की कोशिश की थी जिसके बारे में प्रभू के वचन में लिखा है कि बहुत सारे लोगों ने प्रभू के जीवन के बारे में लिखने की कोशिश की बहुत अद्बुत है ये साड़े तीन साल प्रभु के जो है उसके बारे में प्रभु के एक अनियाई का कहना है कि प्रभु ने जो कुछ साड़े तीन सालों में किया यदि उसमें से हर बात को विस्तार से लिखने की कोशिश करें तो इतनी किताबें लिखनी पढ़ेंगी कि सारी दुनिया भी उन किताबों से भर जाए लेकिन इन चार लोगों ने क्या किया कि सेलेक्टेड बाते हमको बताईं जिसमें से एक बात आज मैं आपको बताना चाहता हूं प्रभु की जीवनी जिन चार लोगों ने लिखी थी मैं इसके पहले भी आपको बता चुका हूं पहले का नाम था मत्ती उस जमाने में ऐसी नाम चलते थे दूसरे का नाम था मर्कुस तीसरे का नाम था लूका चौथे का नाम था योहन्न योहनना तो बड़ा बुद्धी जीवी था उस समय ग्रीक फिलोसफी का बड़ा प्रचलन था और योहनना ग्रीक फिलोसफी का ग्याता था उन्होंने जो ग्रंथ लिखा है जो बाइबल के उतरा अर्द में चोथा ग्रंथ है उसके छटे अध्याए में हम इस तरह से पढ़ते हैं योहनना छटे अध्याए में शुरू से मैं आपको पढ़के सुनाता हूँ उतना परियाप्त होगा इस बीच में इदर उदर किताब खोलने के मतलब ध्यान ना बढ़ जाए इस कारण जिने ये पुस्तके खोलने का नहीं हो नहीं वो मेरी मैं जो पढ़के सुना रहा हूँ सुन लीजे महां लिखा है इन बातों के पश्चा प्रभु ईशू गलील की जील के पार गए जील शब्द का उपयोग इसलिए किया है कि अपने तालाब तो बहुत देखे हैं जील बहुत बढ़ा होता है जील नदी नहीं होती है उसमें पानी स्तिर रहता है लेकिन तालाब से इतना बढ़ा होता है कि उसमें तो नावें और जाज भी चलते हैं तो प्रभु जील के बाहर गए पार गए और एक बड़ी भीड उनके पीछे हो ली देहिए एक व्यक्ति एक जगह से अती विशाल नाव में या जहाज में जील पार करके दूसरी तरफ जाते हैं तो लोग जो उनको देखना चाहते हैं तेर के तो नहीं जा सकते तो इसका मतलब है कि उनको मालूम था कि प्रभू दूसरी और जा रहे हैं इस करण काफी सारे लोग नावों में और इस तरफी चीजों में प्रभू के पीछे पीछे हो लिए और जब प्रभू वहाँ जाके उत्रे तो जैसे ही लोगों ने देखा उनने भी सब जब लोगों को सूचना दियो गया अरे प्रभू आये हैं प्रभू आये हैं उसका फल क्या हुआ दूसरे पत्मे हम देखते हैं एक बड़ी भीड उनके पीछे हो ली क्योंकि जो आश्यरी कर्म वो बीमारों पर दिखाते थे वे सब लोग उसको देखते थे क्या श्यरी कर्म दिखाते थे पिछले हफते मैंने फिर से आपको ये बातियाद दिलाई थी कोई भी अंधा जो प्रभू के पास गया वो कभी भी अंधा नहीं लोटा कोई भी लंगड़ा जो प्रभू के पास गया वो लंगड़ाते हुए नहीं गया, वापस नहीं गया, यहां तक कि जो मरे हुए लोग थे, जिनको या तो प्रभु ने देखा, या जिनके बारे में प्रभु से लोगों ने याचना की, उनमें से हर व्यक्ति को प्रभु ने जीवन दिया, यह कोई मामली बात नहीं है, हम सब इस बात को जानते हैं, कि यदि कोई संता कर अपने गाउं में किसी मुर्दे को जीवित कर दें, तो बिजली के समान ये खबर जो है, आसपास के सारे गाउं में फैल जाएगी, और फिर सब लोग जो है, मुर्दों को प्रभु के पास लाने लगेंगे, तो यदि प्र प्रभु के बारे में इस तरह से खबर फैल गई, तो उसमें कोई ताज्यू भी बात नहीं, आपन सब जानते हैं, गाउं में एरी, कोई भी विशेश बात होती है, सारे गाउं में खबर फैल जाते है, तो प्रभु जील के पार आये, और ऐसी जनता उनके ओपर तूट जाता हूं, दुर्भाग्य से हम सब, मैं और आप, 21 शताबदी में जी रहे हैं, जहां लौट स्पीकर वगरा का उपयोग इतना जादा हो गया है, कि बिना लौट स्पीकर के लोगों को बोलते हुए अपनने नहीं सुना है, लेकिन मेरी उमर अब इतनी हो गई है, कि मैंने सुना है, मेरे बच्पन में, यदि दो-चार गाउं के लोगों को कोई ख़बर देनी होती थी, तो सुबर सुबर, चार बजे, क्योंकि गाउं में सब लोग चार बजे के आसपास उड़ जाते हैं, चार बजे के आसपास गाउं में, जो उंचे से उंचा पेड़ मिल सकता ह है, उस पर दो जने चड़ जाते थे, एक जो खबर देना चाता था, दो जिसकी आवाज इतनी भारी होती थी, कि इवन शेर उस आवाज को सुनकर डर जाएं, ऐसा होता था, मैंने सुना है, मैंने अपने बच्पन में देगा हैं, पहला आदमी संदेश देता था, गाओं वाले प्रिये भाई और बहनों, तो दूसरा जिसकी आवाज बहुत भारी होती थी, वो अपने फुल मॉल्यूम से गाओं के सारे भाई और बहनों बोलता था, सुबह चार बजे, आसपास के चार छे गाओं में आवाज पहुँच जाती थी, खास कर 40-40, 50-50 फुट उचे पेड़ों पर से जब वे लोग डिकलायर करते थे, मैंने खुद अपने आखों से सुना है, मेरे दादा जी इसमें बहुत एक्सपर्ट है, दादा जी की आवाज तो इतनी जोर की थी कि मुर्दे भी उठके भाग जाए, तो वो इस काम के लिए जाते थे, वो था उची पहाडिया पे खड़े हो जाते थे, और उची पहाडिया पे खड़े होकर, यदि आपकी खुद की आवाज यदि जोर की है, तो आप जोर से बोलेंगे, तो पहाडिया से आवाज दूर दूर तक जाती है, आपने सुना होगा उचे पहाड पे जोर से कौन है बोलो, तो कौन है, कौन है, कौन है, एको प्रतिद्वनी आती है, दूर जाके आवाज वापस आती है, तो ऐसे पहाड पे चड़के बोलते थे, तो प्रभु पहाडिया पे चड़ गए, क्योंकि प्रभु को अनमान था, कि आज तो जनता तूटने वाली है, ऐसा ही हुआ, पाच्व शी खिलिपुस से कहा, इनके भोजन के लिए रोटी कहां से मोल लाएं, ये भोजन की क्या फिकर हो गई, इसके पीछे भी एक रहस्य था, उस जमाने में, आज से 2000 साल पहले, जब कोई भीड सब कुछ छोड़के, किसी महान व्यक्ति के पीछे हो लेती थी, तो सुबह से श ले कुछ खान पान का भी तो इंतिजाम करना पड़ेगा, पानी की तो समस्य नहीं थी, क्यों, जील बगल में है, खाना, तो प्रभु ने अपने प्रिय शिश्य को बुला के, कहा, खिलाओ इनको खाना, तो वो धक रह गया, वो बुला कि प्रभु आप कैसी बात करते हैं, दोसो दीनार यदी हो, तो उसमें जरा जरा सा खाना मिल पाएगा, एक एक व्यक्ति को जरा जरा सा कौर मिल पाएगा, सवाल यह है, दोसो दीनार की बात उसने क्यों कही, इसके पीछे एक रहस्य है, उस जमाने में एक व्यक्ति साल भर यदी उसको नौकरी मिले, मजदूरी, मजदूरी करते थे, उस अवे आफिस कहा होते थे यदि एक एकती को साल भर मजदूरी मिले तो साल भर उसको जो तनखा मिलती थी वो दोसो दीनार होता था तो उसके कहने का मतलब था प्रभू आप क्या कह रहे हैं यदि एक हटे-कटे मजदूर की साल बर की मजदूरी यदि मेरे हाथ में रख दिया जाए और उससे यदि मैं खाना खरीद के लाओं तो लोगों के मुँँ में एक-एक कोर खाना जा पाए उंट के मुँँ में जीरा और आप कह रहे हैं कि इनको खाना खिलाए जाए देखिए प्रबु के मन में एक योजना थी और इसलिए प्रबु ने फिलिपुस से पूछा उन्हें ने कहा कि अच्छे ठीक कोई बाप नहीं ये तो बताओ कि तुम लोगों के पास कुछ और है क्या खान पान के लिए इस घटना को अन्य लोगों ने भी इस घटना का वर्नन किया है जब हम उन सब की तुलना करते हैं तो प्रबु ने का अच्छा भई एक आदमी के साल बर की ये दित मजदूरी से भी कुछ नहीं हो पाएगा कम से कम ये तो बताओ कि ये जो जनता तूट पड़ रही है इनमें से किसी के पास खाने के लिए कुछ है क्या उन लोगों ने ढूंडन के बताए कि हे प्रभू कुल मिला कर एक बालक है जिसके पास पांच रोटी है और दो मचली है यहूदी लोग मांसाहारी होते थे और ये जील से खुब मचलीय मिल जाती थी तो वो रोटी मचली का सेवन करते थे एक बालक के पास जरा इस बात को जरा ध्यान दे काफी सारे बड़े लोग आये थे पुरिष भी थे, स्त्री भी थे लेकिन वे प्रभु की वानी को सुनने के लिए इतने उत्सुफ थे कि कुछ नहीं लाए एक बालक जो प्रभु की वानी सुनना चाता था उसकी माताश्री ने उसको पांच रोटी और दो मचली दे दी थी वो उसको लाद कर ले गया था रोटी से वो अपनी जो पतली वाली जो सूखी रोटी है वो नहीं ये मद्यपूर में जो रोटीयां होती थी आप बंड जानते हैं बंड की मोटाई और रुमाली रोटी के समान साइज होता था ऐसे पांच रोटी वो जो है अपने साथ लाया फिलिपूस ने कहा कि प्रभू इसका क्या होगा प्रभू ने कहा कि ठीक है जो भी है तुम लाओ तो मेरे पास तो ये रोटी प्रभू के पास लाए अब प्रभू ने कहा सब को बैटने को बोलो प्रभु के एक और शिश्य महाँ पे आये थे जिसका नाम था अंद्रियास उनसे आग गिया दी कि चलो वो रोटी ले आओ सबको बैठने को बोलो बैठा दिया पचास-पचास की लाइन में पचास-पचास की लाइनों में उनको पंक्तियों में जिस तरह से अपन शादी के लिए बैठा आया तो पता चला कि सिर्फ पुरिश ही पुरिश बच्चे नहीं, स्त्रिया नहीं सिर्फ पुरिश ही पुरिश पांच हजार के लोग थे अपन जानते हैं कि दार्मिक जो भी सत्संग है महास्त्रियों की संख्या पुरिशों से जादा होती है बच्चे अलग तो अनमान है कि ये जो पाँच हजार पुरिश थे इसके अलावा कम से कम पाँच हजार स्त्रिया रहे होगी दस हजार के लोग 10 हजार लोग पाँच रोटियां क्या करते चेले यूँ असमंजस में थे प्रभु ने क्यों बैठाया प्रभु तो संसार कе सुन्ष्टा है उन्हेंने रोटी ली रोटी के लिए प्रार्थ न की तोड़ तोड़ कर शिश्यों को देते गए की तोड़ा क्यों रोटी को फाड़ा क्यों नहीं, जैसा मैंने कहा वो लोग जो रोटी बनाते थे, वो काफी मोटी रोटी होती थी तोड़ तोड़ का शिष्यों को देते गए बोला, बाटो कुछ समझ में नहीं आया शिष्यों को, लेकिन प्रबु के आ गया थी बाटते गए बाटते गए बाटते गए वो जो दस हजार से उपर जो लोग थे पुरिश और स्तरी मिला कर सिर्फ पुरिश मिला कर जो पाँच हजार लोग थे पाँच हजार लोगों को परियाब तो बोजन मिल गया सब लोग ने चख कर खाया प्रभु ने कहा कि देखो बांटने के बाद रोटियां बची होंगी जूठे बोजन की बात नहीं हो रही जहां भी इस तरह का काम होता है वहाँ आप जानते हैं वालिंटियर्स काफी लोग खड़े हो जाते हैं तो लोग खा रहे हैं वालिंटियर्स हाथों में रोटी लेकर खड़े हैं कि भाईया हाँ रोटी खाली क्या ये लोग और है जब सब लोग ने खाली तो वालिंटियर्स के हाथ में जो रोटी थी उसके बारे में प्रभू ने एक और आग्या दी और वो आग्या ये थी जब वे खाना खाकर तुरत हो गए मतलब चक कर उन्हें ने खाना खाया फिर क्या हुआ प्रभू ने कहा बचे हुए टुकड़े बटोर लो जिससे की खाना फेंका ना जाए ये जूटे खाने की बात नहीं हो रही वो वॉलिंटियर्स हातों में जो रोटी के टुकड़े लिये खड़े थे लोगों को देने के लिए बटो और लो फेंकना नहीं भोजन फेंका ना जाए ये प्रभू किया गया थी ठीक है उन्हें ने भोजन इखटा कर लिया बारा टोकरी भोजन बच गया कहां पांच रोटियां थी और कहां पांच हजार पुरिशों ने और उससे ज़्यादा स्त्रियों ने भोजन कर लिया और उसके बाद बारा टोकरी रोटिया बच गया टोकरी तो लोगों के पास गाउं में कहीं भी जाते हैं, आजकल तो फैशन थेले का हो गया है, लेकिन मुझे कम से कम अपने बच्पन की याद है, कि लोग हाट में या बजार में जाते थे, माल खरीदना हो या ना खरीदना हो, तोकरी जरोड साथ में चलती थी, तो तोकरी भरके उनने भोजन लिया, इसे देखकर, लोगों ने एक बात कही, जो अपना आगे देखते हैं, चवदहिवे पद में, उनने जो अद्बुत कारी दिखाए, उसे देखकर लोग कहने लगे, कि जिस व्यक्ति के बारे में भविश्वानी हुई थी, जो भविश्वक्ता आने वाले हैं, वो यही हैं, प्रभु ने ये कारी क्यों किया, इसके पीछे कारण है, जैसा मैंने आपको बताया, प्रभु इस संसार में किसी धर्म की स्थापना के लिए नहीं आये थे, प्रभु इस संसार में एक उदेश से आये थे, एक उदेश के साथ आये थे, मनिश को मुक्ति दिलाया जाए, उ उनके जीवन काल में जो उनके आगे पीछे घूम रहे हैं, वे लोग इस बात को जाने कि प्रभु उनको मुक्ति देने के लिए संसार पधा रहे हैं, और जब एक बार वो इस बात को जान लें कि उनको मुक्ति देने के लिए प्रभु संसार में पधा रहे हैं, तो प्रभु क्या हुआ रिजल्ट जब आन्य जो चार लोगों ने इसके अलावा तीन लोगों ने प्रभु की जो जीवनी लिखी है उसमें से जहां भी एक अथा मिलती है उसको जब अपन पढ़ते हैं तो उससे ये बात पता चलती है कि बहुत सारे लोगों ने उस तिन प्रभु को मुक वो दो फिर से जील के पार चले गए जील के पार जब वे उसे मिले तो उन्हेंने कहा है गुरु आप यहां कब आए प्रभु ने उतर दिया मैं तुम से सच सच कहता हूं तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंटते कि तुमने आश्चरी कर्म देखे लेकिन इसलिए कि रोटी प्रभु के कहने का मतलब यह है देखो मनिश को भोजन के लिए बड़ी मेहनत लगती है कल क्या हुआ था मुफ्त में रोटी मिल गई भर पेट रोटी मिल गई और तुमने यह भी देखा कि 12 टोकरी रोटी एक्स्ट्रा बजगे और इसलिए अब तुमको लगता है कि फ्री 27 पद में नाश्वान भोजन के लिए परिश्वर मत करो लेकिन उस भोजन के लिए जो शाश्वत काल तक ठहरता है इसका क्या मतलब प्रभु के कहने का मतलब यह था मनिश को रोटी चाहिए मनिश को रोटी कपड़ा मकान सब चाहिए लेकिन मनिश की सबसे बड़ी जरूरत ना तो रोटी है ना कपड़ा है ना मकान है मनिश की सबसे बड़ी जरूरत इस दुनिया की जरूरत नहीं है मनिश के लिए सबसे बड़ी जरूरत यह है कि वो नाश्वने वाले भोजन के बदले अनेश्वर भोजन को प्राप्त कर अनिश्वर भोजन से प्रभू का क्या तात्पर ये था इसको समझना जरूरी है प्रभू का मतलब ये था मैं इस संसार में इसलिए आया मैं तुमको जीवन दे सकूँ प्रभू ने ये भी बोला था जीवन की रोटी मैं हूँ इसके पहले मैं आपको वो शलोक पढ़के सुन प्रभू के जीवन की रोटी मैं हूँ कहने का प्रभू का क्या मतलब था प्रभू का मतलब ये था देखो गेहू की जौर बाजरे की रोटी खाते हो इससे तुमारा शरीर बना रहता है उसी तरह से मैं जो जीवन की रोटी हूँ मुझ पर विश्वास करोगे तो तुमको शाष्वत जीवन मिलेगा तुम सदा सरवदा के लिए जीवित रहोगे तो प्रभू ने अपनी शिट्शाओं में ये बात बार बार कही कि मनिश को शारीरिक जीवन की जरूरत है आत्मिक जीवन की भी जरूरत है जब तक ईश्वर ने उसको जिन्दगी दी है जब तक है पोश्रों की इस बात को याब दिलाता है कि जिन्दगी सीमित है लेकिन जब तक है जिन्दगी तब तक भोजन की जरूरत है उसके बाद क्या चाहिए शाष्वत जीवन की जरूरत है जब तक है जिन्दगी रोटी चाहिए शाष्वत जीवन के लिए शाष्वत रोटी चा आना चाहता हूं प्रिय भाई प्रिय बहन जिस ने जिस व्यक्ति ने इस संसार की स्रिष्टी की है वो आपके जीवन में आपको रोटी कपड़ा मकान दे सकते हैं देंगे यदि आप उन पर आश्राय रखें आश्राय करने वालों को प्रभू उनकी जरूरत के अनसार देते ह आज संधिया को अपने गाउं अपने परिवार वगरा को छोड़कर हजारों किलोमीटर दूर जो भाई और बहन यहां बैठे हैं उनको मैं याद दिला दूँ प्रिय भाई प्रिय बहन आपकी क्या जरूरते मैं नहीं जानता और यदि मैं जान भी जाऊं मैं भी आपके सम एक नश्वर और सीमित मनिश्य हूं आपकी जरूरते मैं पूरी नहीं कर सकता लेकिन संसार के सिर जनहार आपसे बार बार आपको यह याद दिलाते हैं मेरे पास आओ बच्चे तुमारी क्या जरूरत है मुझे बताओ मैं तुमारी मदद करूंगा इस कारण आज प्रभु की वानी जो भाई और बहने सुन रहे हैं आपकी जीवन में जो जरूरत है नौकरी की जरूरत है स्वास्त की जरूरत है आपको गाओं में आपका जो परिवार है उसके मदद की जरूरत है भविश्य के लिए मकान बनाने की जरूरत है अपनी सारी जरूरतें प्रभु के हा आपने दे दीजिये जब समय आएगा तब प्रभू आपकी मदद करेंगे सिर्फ पांच रोटी को देखे अरे पांच का क्या होगा ये सोचने के बदले प्रभू के सामने रखिये जब समय आएगा तब प्रभू आपकी मदद करेंगे ये है पहली बात जो प्रभू के वचन से हम आज देखते हैं दूसरी बात जो प्रभु के वचन से देखते हैं वो यह है हमें प्रभु के पीछे सर्फ अपनी इशारी रिख जरूरतों के लिए नहीं बलके आत्मिक जरूरतों के लिए भी जाना है आत्मिक जरूरत यहां कल क्या होगा आया है सो जाएगा राजा हो, रंक हो, फकीर हो कहां जाएंगे इसका निश्चे आज हमको करना है कहां जाएंगे उसका निश्चे करने के लिए पहली बात यह याद रखना जरूरी है कि जो भी आया है उसे जाना होगा नमबर दो, जाने से पहले प्रभू या आप दिलाते हैं बच्चे मेरे पास आओ मैंने तुम्हारे लिए अपना जीवन सूली पर कुर्बान किया है मैंने तुम्हारे लिए अपना बलीदान दिया है और augijn मेरे पास आकर ये मान लो कि तुम पापी हो तुमको पाप जीवन दूंगा जो शाश्वत है जो कभी तुमसे लिया नहीं जाएगा जैसा मैं बार-बार यहाँ याद दिला चुका हूँ आज से साथ साल पहले मैंने इस बात को पहचाना महीं घुटने टेक कर प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रेंड किया और तब प्रभू जीवन दिया और शाश्वत जीवन की खुशी दी वो आज भी मेरे साथ है आज संधिया को जो लोग प्रभू की बारणी सुन रहे हैं उन सभी भाईयों और बहनों को मैं ये दो बातें याद दिला कर आज का ये जो प्रवचन है इसे क्लोस करना चाहता हूँ प्रिय भाई प्रिय बहन आपकी जरूरतें शायद एक होंगी या अनेक होंगी सृष्टी करता के हाथ में अपनी जरूरतें सौफ दीजिए प्रभू आपकी मदद करेंगे नंबर दो यदि आपने आज तक प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन नहीं किया है तो आज वो मौक है इस सभा के बाद हम इसे किसी से बात कीजिए हम ये बात आपको और विस्तार से समझाएंगे हाँ क्लोसिंग में एक बात मैं फिर से बता दूँ मैं पचास बार ये बात बता चुका हूँ पांच सो बार बताओं तो भी मैं नहीं तक हूंगा क्या बात जब तक है सत्न मिलेगी काम से इस कारण हर संडे थोड़ा सा समय निकाल कर साथसंग के लिए आ जाये करें जिससे के आत्मिक जीवन में खुशी बनी रहे प्रभू आप सब को अपना अनुग्रह दें